Hello friends, welcome back my channel. I hope आप सब अच्छे होंगे फ्रेंड्स। आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए ये टेस्टी और क्रिस्पी कुरकुरा सा नाश्ता फ्रेंड्स। चाहे नाश्ता हो चाहे स्नैक्स, जो भी आप कहें, ये बन जब ये बनकर तैयार होता है फ्रेंड्स, यकीन मानिए सभी को बहुत पसंद आता है और खाने में भी बहुत टेस्टी है और फ्रेंड्स और बनाने में भी ईजी। बच्चे हो चाहे बड़े, सभी को पसंद आएगा और फ्रेंड्स बहुत ही जल्दी से बनेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस कुरकुरे से नाश्ते को। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे उबले हुए आलू लिए हैं। तो मेरे पास यहाँ पे चार आलू थे जो मैंने अच्छे से मैश करके रख लिए हैं। तो फ्रेंड्स आलू की क्वांटिटी कुछ फिक्स नहीं है, आप चाहे तो कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे चार बड़े आलू थे, उनको मैंने कद्दूकस करके और अच्छे से मैश करके रख लिया और इसमें एक भी लम्स नहीं है फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान रखें, इसमें एक भी लम्स ना हो, नहीं तो स्नैक्स हमारा फट जाएगा। तो इसलिए मैंने यहाँ पे इसको मैश करके अच्छे से रख लिया है। तो फ्रेंड्स चलिए बनाना शुरू करते हैं इस नाश्ते को। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा सा बर्तन लिया है और उसमें उबले हुए आलू को मैंने ऐड कर दिया है और उसको हम अच्छे से फैला देंगे ताकि, क्योंकि ये सुबह के रखे हुए थे आलू जो मैंने मैश करके रखे हुए थे, तो फ्रिज में थोड़े जम गए हैं, तो मैंने इसको अलग कर दिया है चम्मच से। और अब हम इसके अंदर फ्रेंड्स ऐड कर देंगे चार चम्मच सूजी। यहाँ पे जो नॉर्मल साइज़ के चम्मच होते हैं घर में, वही मैंने भरकर चार चम्मच सूजी ली है। सूजी मोटी हो या पतली, कोई सी भी आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने चार चम्मच सूजी ऐड कर दी है और इसके अंदर फ्रेंड्स मैं दो चम्मच ही चावल का आटा ऐड कर रही हूँ, क्योंकि नाश्ते को टेस्टी और कुरकुरा बनाना है तो इसमें दो चम्मच नॉर्मल साइज़ के मैंने चावल का आटा ऐड किया है। और यहाँ पे मैं चार ब्रेड थी मेरे पास घर में पड़ी हुई थी, उसका मैंने क्रम्बल बना लिया था मिक्सर ग्राइंडर में पीस के, वो भी मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। तो यहाँ और एक हरी मिर्च और हरा धनिया भी ऐड कर दिया है। और बच्चों के लिए स्पेशली बना रहे हैं तो आप हरी मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। और एक चम्मच भर कर मैंने सफ़ेद तिल ऐड कर दिए हैं और आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ऐड किया है और आधा चम्मच साबुत जीरा ऐड किया है और आधा चम्मच भर कर चाट मसाला पाउडर ऐड किया है और नमक स्वाद के अनुसार डाला है और आधा चम्मच ही भर कर मैंने सूखा धनिया पाउडर ऐड किया है फ्रेंड्स, जिससे ये इस, इस स्नैक्स का टेस्ट जो है और बढ़ जाएगा। इन सबको हम अब हाथ से ही मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स और इसमें हम बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि आलू में ही बहुत सारा मॉइस्चराइज़र होता है जो सारी चीज़ों को अच्छे से एक फ़ाइन सा मटेरियल बनाकर तैयार कर लेगा। इसीलिए हम हाथ से ही इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे बिना पानी की सहायता से। और इसको एक आटे की तरह बना के तैयार करना है फ्रेंड्स, क्योंकि इसमें जब हम पानी नहीं डालेंगे फ्रेंड्स तो ये नाश्ता जो है बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरा बनेगा और बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में। तो इसको बिना पानी के ही साथ सहायता से हम इसको अच्छे से गूंद के रख लेंगे और सारी मटेरियल को बर्तन में से समेट लेंगे अच्छे से। तो फ्रेंड्स बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही जल्दी से बनने वाला नाश्ता है, चाहे बच्चे हो चाहे बड़े, सभी को पसंद आएगा जब ये बनकर तैयार होगा ये कुरकुरा और क्रिस्पी सा नाश्ता फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैं इसको आटे की तरह बनाकर तैयार कर लूँगी और इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करूँगी। तो यहाँ पे ये जो है बनकर तैयार हो गया हमारा ये मटेरियल फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अब चलिए बनाते हैं इस स्नैक्स को, ना स्नैक्स या नाश्ता फ्रेंड्स जो भी आप कह सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम इसको बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पेड़ा ले लिया था बड़ा सा और इसको मैं इसी प्लेट पे अच्छे से एक रोल सा बना लूँगी। थोड़ा पतला सा करना है हमें इसे रोल बेल के अच्छे से, आप चाहे तो चकले पे भी बना सकते हैं। तो इसको मैं अच्छे से इसी प्लेट पे हाथ की सहायता से ही इसको रोल सा एक लंबा सा कर लेंगे। देखिए इस तरीके से। तो मैंने इसको ज़्यादा पतला नहीं करा है, थोड़ा सा मोटा ही है, ज़्यादा मोटा भी नहीं और ज़्यादा पतला भी नहीं। और बीच में से हम इसको इस तरीके से कट करते जाएंगे पीसीस में। तो आपको अगर दूसरी तरह के शेप में काटना है तो आप उस तरह के भी काट सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसे राउंड शेप में ही काटा है। तो देखिए इस तरीके से मैंने सारे पीसीस कट करके रख लिए हैं। देखिए यहाँ पे, और बनकर तैयार हो गया हमारा ये नाश्ता। तो फ्रेंड्स इसको इसी तरीके से मैंने सारे पीसेस में कट करके रख लिया है। और देखिए अब हम इसको करेंगे डीप फ्राई। तो बहुत ही जल्दी से बनने वाला नाश्ता है फ्रेंड्स और बहुत ही कम सामग्री के साथ। तो चलिए अब करते हैं इसको डीप फ्राई। डीप फ्राई करने के लिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे फ्लेम पे ऑयल को अच्छे से गर्म करने रख दिया था और मीडियम फ्लेम रखा है। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो एक एक करके मैं सारे स्नैक्स को कढ़ाई के अंदर ऐड करती जाऊँगी। और यहाँ पे हम इसको उतने ही डालेंगे फ्रेंड जितने कढ़ाई में आएंगे, नहीं तो अच्छे से सीख नहीं पाएंगे। इसलिए इसको मीडियम फ्लेम पे ही सेके और सारे स्नैक्स को ऐड कर दे जितने कढ़ाई के अंदर आए, और ताकि वो अच्छे से सीके, कोई भी कच्चा या पक्का ना रहे। तो इसको मीडियम फ्लेम पे हम इसी तरीके से सेकते जाएंगे फ्रेंड्स। तो बहुत ही जल्दी से बनने वाला नाश्ता और बहुत ही इजी रेसिपी है फ्रेंड्स। और आप देख ही रहे हैं कितनी कम सामग्री है, क्योंकि आलू उबले हुए हर घर में तकरीबन पड़े ही रहते हैं, ब्रेड भी पड़ी ही रहती है। तो इन्हीं चीज़ों से ही हमने ये नाश्ता बनाकर तैयार किया। और ये बनता जब बनकर तैयार होता है फ्रेंड्स तो बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरा लगता है खाने में। तो फ्रेंड्स अब हम इसको इसी तरीके से मीडियम फ्लेम पे सेकते जाएंगे और जब तक सेकेंगे जब तक इसमें गोल्डन कलर ना आ जाए। और इसको मीडियम फ्लेम पे सेकने का एक रीज़न ये भी है फ्रेंड्स कि जो नाश्ते को हमें क्रिस्पी और कुरकुरा बनाना है तो हम जितना हम इसको मीडियम फ्लेम पे धीरे से सेकेंगे तो फ्रेंड्स उतना ही नाश्ता जो स्नैक्स है वो क्रिस्पी और कुरकुरा बनकर तैयार होगा। और जल्दी जल्दी में सेकेंगे तो स्नैक्स जो अंदर से कच्चा रह जाएगा, ऊपर से तो सिकेगा पर वो अंदर से नरम और कच्चा रहेगा। इसलिए इसको थोड़ा सा मीडियम फ्लेम पे ही धीरे धीरे से सेकते जाएं ताकि जो कुरकुरा सा बनकर तैयार हो ये वाला नाश्ता और स्नैक्स फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स बहुत ही जल्दी से बनने वाला नाश्ता है। और इवनिंग की चाय हो, चाहे आप मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट हो या बच्चों को छोट छोटी मोटी भूख सताए तो आप फटाफट से ये वाला नाश्ता बना के अपने बच्चों को और फैमिली मेम्बरों मेंबर को दे सकते हैं फ्रेंड्स, सभी को पसंद आएगा।
और बहुत ही जल्दी से बन जाता है। तो शाम का टाइम था तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ ये वाली रेसिपी शेयर की जाए। तो यहाँ पे देखिए इसमें कलर आ गया है अच्छे से और अब हम इसको कढ़ाई में से निकाल लेंगे बारी बारी से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सिक्कर तैयार हो गया यह हमारा जल्दी से बनने वाला स्नैक रेसिपी। तो इसको अब मैं बारी बारी से प्लेट के अंदर निकाल लेते हैं। देखिए इसमें कितना अच्छा कलर निकल के आया है और जब ये ठंडा हो जाएगा फ्रेंड्स तो आप यकीन मानिए बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरा लगता है खाने में। और इसी तरीके से हम सारे स्नैक्स को निकाल के इस प्लेट के अंदर रख लेंगे। और यहाँ पे तैयार है हमारा ये क्रिस्पी और कुरकुरा नाश्ता। और बच्चों को तो बहुत ही पसंद आता है फ्रेंड्स इस तरह का नाश्ता। और यहाँ पे बनकर तैयार है हमारा ये इजी स्नैक्स रेसिपी फ्रेंड्स, जो खाने में जितनी टेस्टी है बनाने में उतनी ही इजी है। तो यहाँ पे तैयार हो गया हमारा ये स्नैक्स। तो आपको मैं एक पास से दिखा देती हूँ ये कितने अच्छे से सीख कर तैयार हुआ है और ये कितना क्रिस्पी है। इसको मैं एक स्क्रैच भी करके दिखा देती हूँ आपको, देखिए। और अंदर से भी बहुत अच्छे से सीख कर तैयार हुआ है, एकदम परफेक्ट साइज़ में। तो अंदर से भी मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ, एकदम कुरकुरा है और एकदम खस्ता। तो फ्रेंड्स बनकर तैयार हो गया हमारा ये आलू सूजी से बनने वाला टेस्टी सा स्नैक्स। जितना ये बनाने में इजी है उतना ये खाने में टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स बहुत ही कम सामग्री के साथ और बहुत कम समय में बनकर तैयार होता है ये वाला नाश्ता। तो फ्रेंड्स अगर रेसिपी अच्छी लग रही हो तो लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करें। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स, ताकि आपको एक कुकिंग के अच्छे अच्छे वीडियो देखने को मिलते रहें फ्रेंड्स। और रेसिपी अच्छी लग रही हो तो लाइक ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स, आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है। और फ्रेंड्स मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए फ्रेंड्स। अगर कुछ कमियां हैं तो वो भी बताइए ताकि मैं उसमें सुधार कर सकूं। और आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए ये वाली रेसिपी, यकीन मानिए सभी को बहुत पसंद आएगी, खासकर बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स तैयार है ये हमारा आलू सूजी से बनने वाला टेस्टी स्नैक्स। तो सॉस भी रेडी है और स्नैक्स भी रेडी है। तो फ्रेंड्स चलिए एंजॉय करते हैं इस स्नैक्स को। तो आ जाइए आप भी फ्रेंड्स और मेरे साथ एंजॉय कीजिए इस टेस्टी स्नैक्स को, जो खाने में बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरा लगता है फ्रेंड्स। अब मुझसे तो रहा नहीं जा रहा, मैं तो जा रही हूँ ट्राई करने। तो आप भी आ जाइए मेरे साथ और ट्राई कीजिए इस स्नैक्स को। और वीडियो को वॉच करने के लिए thank you very much friends.